चाल लोगो, स्टार्ट करें, ठीक है, बैठ जोगो, डिस्टर्बेंसेज ओफ परसेप्शन, तो सबसे पहले डिस्टर्बेंसेज में जाने से पहले एक बार परसेप्शन होता क्या है, वो देख लेता है, ठीक है, perception वैसे competition exam में तो एक question आता है कि perception is interpretation and analysis दो शब्दों का एक question आता है competition exam में कि what is perception और option में देता है interpretation and analysis अलग अलग तरह के option आते हैं जैसे कि sensation and imagination imagination and analysis interpretation and analysis तो सही answer जाता है interpretation and analysis पर थोड़ा सा detail में हम समझते हैं इसको perception मतलब पहले English में whatever I see whatever I hear whatever I smell whatever I taste and whatever I feel all the information goes to my brain through the sensory process through the sensory process where interpretation and analysis occur about the stimuli and then I get to know what I am seeing what I am hearing and what I am experiencing this whole process is called perception right अब मैं हिंदी में बोल रहा हूँ जो भी कुछ हम live में देखते हैं सुनते हैं सूंगते हैं चक्खते हैं या महसूस करते हैं पांचों sensory organ के माध्यम से information brain में जाती है जहां इस सूचना का interpretation यानि इखटा होना और analysis यानि कि study होती है तब individual व्यक्ति को पता लगता है कि वो क्या चीज़ देख रहा है सुन रहा है या अनुभाव कर रहा है इस पूरी क्रिया को इस पूरी प्रोसेस को perception कहते हैं कभी कभी perception में कुछ error आ जाते हैं जैसे की very famous दो तरह के error के बारे में हम बात करेंगे और मेरे इसाब से psychiatry का सबसे simple topic जो हम मानते हैं illusion and hallucination सबसे पहले illusion से start करते हैं illusion misinterpretation of stimuli जबकि hallucination में चलते हैं interpretation of stimuli where actual stimuli is absent चलो इन दो चीज़ों को समझ लेते हैं वैसे तो सबसे simple है और जादे तर nursing और medical students को यह दोनों शब्दों का मतलब बहुत अच्छे से मालूम होता है illusion illusion hallucination competitive purpose से एक simple सा question एक नंबर का एक्जाम में आता है कि रसी पढ़ी है साप समझ लिया बताओ क्या है तो सबको मेरे हिसाब से पता होता है कि यह किसकी बात कर रहा है illusion की बात कर रहा है आए देखते है illusion क्या होता है misinterpretation of stimuli मतलब कोई stimuli stimuli समझ में नहीं है तो object कोई stimuli present है कोई stimuli present है मैं उसे गलत परसीव कर रहा हूँ मैं उसे misinterpret कर रहा हूँ यह process क्या कहलेगी illusion दूसीर दरफ चलते हैं interpretation of stimuli when actual stimuli is absent यानि actual में stimuli है ही नहीं actual में stimuli है ही नहीं फिर भी बंदा उसे interpret कर रहा है फिर भी उसकी सूचना उसे मिल रही है इसका मतलब that is hallucination confusion नहीं हो ना बहुत आसान है hello word बना होलो से होलो का मतलब होता है गायब गायब मतलब appeared या disappeared appeared here appeared और either disappeared यानि object यहाँ पर present नहीं होगा जबकि यहाँ पर object present होगा यहाँ पर client object present है उसे गलत परसीव कर रहा है example सबसे simple वाला कि रसी पढ़ी है rope as a snack rope perceive as a snack यानि रसी पढ़ी है रसी क्या है यहाँ पर object है और individual उसको क्या दिखाई दे रहा है snack दिखाई दे रहा है यानि object की उपस्तिती में वो से गलत परसीव कर रहा है क्या कहलाएगा illusion और object है यह नहीं मतलब रसी है यह नहीं rope है यह नहीं फिर भी रसी दिखाई दे रही है साप है नहीं फिर भी साप दिखाई दे रहा है किसीने आवाज दी नहीं फिर भी आवाज सुनाई दे रही है किसीने टच किया ही नहीं फिर भी टच महसूस हो रहा है किसी ने कुछ खाया ही नहीं फिर भी उसका टेस्ट आ रहा है इसका मतलब actual में stimuli नहीं है फिर भी वो उसे misinterpret कर रहा है that means hallucination तो ये दो सब्द एक बार मैं दुबारा से revise कर रहा हूँ illusion और hallucination बहुत ही simple सी बात है illusion मतलब misinterpretation of stimuli इसका मतलब stimuli तो है बट मैं उसे misinterpret कर रहा हूँ that is illusion hallucination hallucination मतलब interpretation हो रहा है लेकिन actual में interpretation होने वाली चीज है ही नहीं यानि stimuli ये actual में absent है फिर भी उसका interpretation कर रहा है इसको बोलता है hallucination ये दो शब्द मेरे हिसाब से psychiatry के सबसे simple शब्द हैं जो समझ में आ गए होंगे अलग-अलग किताब हैं अलग-अलग बोलती है जैसे बोल्चाल की बाषा में illusion को हम क्या कहते है wrong perception बोल्चाल की बाषा में illusion को हम क्या कहते है wrong perception इसलिए क्योंकि इस्टिमुलाई है मैं उसे गलत परसीव कर रहा हूँ wrong परसीव कर रहा हूँ जब कि hallucination की बात करें तो बोल्चाल की बात सामें यूजूली वी कॉल्ड क्या कहते है इसको false perception false perception यानि कोई चीज है नहीं फेर भी उसका false perception हो रहा है तो दो शब्द हमने डिसकस किये illusion hallucination थोड़ा सा और अंदर चलते हैं competitive purpose से बात करते हैं hallucination कितने तरह का होता है और illusion कितने तरह का होता है आएए देखते है जाब है hallucination hallucination होता है मेली पांच तरह का पांच ही तरह का क्यों होता है वही क्योंकि पांच ही तरह के हमारी बोड़ी में क्या पाई जाते हैं सेंसे हमें एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन की बात ही नहीं कर रहे है एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन भी होता है जैसे की पूर्व आवास फिल्मों में दिखाते हैं कि आज तो कुछ बुरा होने वाला है कि घटना घटित होने से पहले ही उसका आवास हो जाए इस एक्स्टा सेंसरी परसेप्शन प्री कोगनिशन इसको बहुते हैं क्लेरी वोयन्स एक टर्म होता है साइगेटरी में क्लेरी वोयन्स पेरा साइकलोजी का टॉपिक है, क्लेरी वोयांस, मतलब प्रजेंट पास्ट और फ्यूचर की पहले से एक देखने की छमता, वो एक्ष्रा सेंसरी की बात होगा ही, come to the topic, हम सेंसरी की बात कर रहे हैं, कि पांच ही तरह का एलूजिनेशन क्यों होता है, या पांच ही तरह का सेंसरी ओरगन पाये जाते हैं, तो सबसे पहले इयर से रेलेटेड समझ लेते हैं कि सुनाई देने वाला, जो हैलूजिनेशन होगा, उसको क्या बोलेंगे, अघलू जेंचन दूसरा दिखाई देने वाला, उसको क्या बोलेंगे, विजूल जेंचन तीसरा, ओल फैक्टरी olfactory hallucination चोथा है gastatory hallucination और last and final tactile hallucination वहाँ पस चलते हैं पॉइंट पे पाँच sensory organ तो पाँच ही तरह के hallucination मेरे इसाब से आप सभी को ये बात समझ में आ गई होगी auditory auditory hallucination में hallucination की बात कर लेते हैं hallucination मतलब stimuli is absent फिर भी उसे क्या सुनाई दे रही हैं आवाज हैं यानि इसको मैं बोल सकता हूँ hallucination of hearing तो auditory hearing से ही related क्यों है ये आप सभी को पता होगा कि हम anatomy में या physiology में पढ़ते हैं कि auditory ये canal पाई जाती है जो कि कहाँ पाई जाती है ear के अंदर तो हमें hint बन गई कि auditory hallucination में तरह तरह की आवाजों का सुनाई देना और थोड़ा deep चलेंगे लेकिन पहले general पाउंचों का meaning समझ लेते हैं दूसरा है visual hallucination visual hallucination मतलब hallucination of vision मरीज को तरह तरह की चीजें इसमें दिखाई देने लग जाती है तीसरा olfactory olfactory किस से related है olfactory related है smell से smell से related है जैसा कि हम सभी जानते है the hallucination of smell अच्छा smell से related क्यों है हम सभी जानते हैं कि nasal cavity के अंदर ethmoid bone पाई जाती है और ethmoid bone में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जहां से ये nerve receptors निकले रहते हैं ये nerve receptors posterior surface पर जाकर एक बड़ी nerve का निर्माण करते है जो कि क्या खेलाती है olfactory nerve जो कि smell से हमें perception करवाती है ये olfactory nerve brain में जा रही है brain में कहां जा रही है brain में जा रही है olfactory area में तो जा रही है you are right but कौन सी lobe में जा रही है मेरे कहने का मतलब temporal lobe में जा रही है frontal में जा रही है parietal में जा रही है occipital में जा रही है start एक बड़ दुबारा से olfactory nerve जो सुनाई smell का का काम करती है वुस का area जैसा कि हम मालूम है कि सुनाई देने वाला area कहा होता है सुनाई देने वाला temporal में और आज से हमने एक और नए चीश सीख ली कि सुनाई देने वाला एरिया यानि hearing एरिया और सुनने वाला एरिया यानि सुनने वाला एरिया और सुनने वाला एरिया दोनों ही एरिया ब्रेइन में कहाँ पाये जाते हैं डीप temporal lobe वापस आजाओ अपने topic पे कि आज पता लग गया कि hall factory नर्व होती है जो कि smell का काम करती है इसलिए इसको बोलते हैं hallucination of smell आगे चलते है गेस्टेटरी गस्टा मैं गेस्टेशन नहीं बोल रहा हूं वो ओबीजी से related है gestation वो duration है हम बात कर रहे हैं गस्टा गस्टा वर्ड किस से related हैं टंग से यानि की hallucination of taste तो गस्टेटरी hallucination हो गए hallucination of taste आगे चलते हैं last and final tactile टेक्टाइल टी से touch याद कर लें tea for touch यानि hallucination of touch यानि तरह तरह की चीज़ें feel होना hallucination of touch कहलाता है एक बार summarize कर लेते हैं फटा फट से auditory hallucination में तरह तरह की आवाजें सुनाई देती हैं इसलिए इसको कहते हैं hallucination of hearing visual hallucination में तरह तरह की चीज़ें दिखाई देती हैं इसको कहते हैं hallucination of vision olfactory hallucination को कहते है hallucination of smell तरह तरह के स्वाद आना टेस्ट आना जबकी stimuli is stimuli is absent यानि की hallucination यानि मरीज ने रसुल्ला नहीं खाया बड़ उसे फिर भी मीठा आ रहा है मरीज को उल्टिया नहीं आ रही फिर भी उसको bitter taste आ रहा है यानि stimuli तो नहीं है पर फिर भी उसे चीजों की अनुबुती हो रही है क्या कहलाएगा gustatory hallucination और अगर रसुल्ला खाया है और कड़वा टेस्ट आ रहा है तो वो hallucination है कि illusion है illusion क्योंकि रसुल्ला मीठा है जबकि उसे टेस्ट उल्टा रहा है यानि stimuli परजेंट है वो से गलत परसी कर रहा है तो इसकी बाद हम बाद में करेंगे पहले hallucination में चलते है और लास्ट एक्टाइल hallucination यानि टी फॉर टच यानि टच से रिलेटेड होने वाले hallucination थोड़ा सा और समराइज करते हैं auditory बहुत कम बच्चे जानते हैं कि auditory hallucination का दूसरा नाम पैरा क्यूसिया है पैरा क्यूसिया एक फॉर्म होती है जो hearing से रिलेटेड है इसलिए इसका दूसरा नाम है पैरा क्यूसिया auditory hallucination को इसमें चलो एक question बूस्ता हूँ मैं आप लोगों से पांचों में से most common type का जो hallucination होता है मरीज को हम बात disorders की कर रहे हैं صिरे disorders की कर रहे है मतलब क्या हमें भी hallucination हो जाते हैं क्या normal client को भी hallucination हो जाते हैं बिलकुल हो जाते हैं उनकी बात करेंगे थोड़ी दिर के बाद पहले बात करते हैं कि मरीज को सबसे commonly सुनाई दिखाई व महसूस होने वाले अन्य हैलूजिनेशन में से सबसे ज़्यादा कॉमन जो हैलूजिनेशन होते हैं वह कौन से होते हैं और यानि कोश्चन अगर एक्जाम में आ जाए दो तरीके से कि most common type of hallucination ऐसे भी आ सकता है और direct भी पूछ सकता है most common type of hallucination in सीजोफरेनिया तो दोनों का यह answer क्या जाएगा और डिटेरिया यहां तक बात क्लिए रहे आगे चलो generally सीजोफरेनिया का मरीज देखो क्या complain करता है generally सीजोफरेनिया का मरीज whistling sound और hissing sound whistling sound और hissing sound यानि CT की आवाज है या साप की फूकारों की आवाज है मरीज दददर complain करता है यानि वो बोलेगा कि डॉक्टर साब मुझे CT की आवाज आती है मुझे साप की फूकारों की आवाज आती है इसका मतलब उसे hallucination हो रहा है कई तरह के question exam में आते है मैं आपको बहुत अच्छा question बताता हूँ या थोड़ा सा all deep चलते है क्योंकि basic basic चीजे तो आपको पहले से पता है जो आप लोग जो देख रहे हैं इस वीडियो को उन सब को बता है कि all factory का मतलब क्या होता है मैं ये की थोड़ा सा detail में बता देता हूँ बाकी इपन देखते हैं तो auditory के बारे हम बात कर रहे हैं कि तरह तरह की आवाज हैं whistling sound, hissing sound वगएरा वगएरा आती है question exam में इस तरीके से भी आने लग गए आजकल धान दें थोड़ा सा running commentary running commentary hallucination running commentary hallucination is a form of कि किस तरह के hallucination की form है running commentary hallucination तो आपने generally mental illness में client को बड़ बड़ाते हुए देखा होगा इस स्पीड से बोलते हुए देखा होगा जबकि उसके पास तो कोई नहीं है हमें लग रहा है शायद ये बीमार है या मांसी गूरूप से बीमार है इसलिए बड़ बड़ा रहा है ऐसा हम मान लेते हैं बट एक्ट्वल में ऐसा नहीं है एक्ट्वल में क्या है एक्ट्वल में उसको तरह तरह की आवाज है अब हमें पता लग गया कि उसके दिमाग से तरह तरह की आवाज आ रही है जब की इस टिमूलाई इज? एप्सेंट तो ये किस तरह का हैलूजनेशन हुए? किस तरह का हैलूजनेशन हुए? और टरी हैलूजनेशन और चलते हैं एक और तरह का नए कषचन बताता हूं मैं आपको एक मरीज है जसे हम बोल रहे हैं कि खाना खालो और मरीज बोल रहा है कि मैं खाना नहीं खाऊँगा क्योंकि अभी ओर्डर नहीं आया हमने पूछ रहे है कि कहां से ओर्डर आएगा वो बोलेगा मेरे अंदर से आवाजें आएगी तो जब कमांड आएगी तब मैं खाना खालो एक और नहीं तरह का हैलूजनेशन मैं आपको बताता हूँ जिसे कहते हैं कमांड हैलूजनेशन कमांड हैलूजनेशन अब आवाज आएगी ओर्डर आएगा तरह तरह के ओर्डर उसे आते हैं वो उसे फॉलो करता है यानि किस तरह का हैलूजनेशन है Auditory Hallucination तो आज हमने एक चीज़ पड़ी समराइज कर देता हूँ Auditory Hallucination में तरह तरह की आवाजे आती है इसका दूसरा नाम है पैरा क्यूसिया इसमें मरीज को CT की आवाज है या हिसिंग साउंड सुनाई दे सकती है इसके अलावा Running Commentary Hallucination जिसमें वो Speed से Commentary की तरह बोल सकता है या Command Hallucination जिसमें वो ये कह सकता है कि मुझे Order आएगा तब ही मैं ये काम करूँगा ये दोनों एक्जामपल भी किसके हैं Auditory Hallucination आगे चलते है कुश्चन एक्जाम में आये कि सीजोफरेनिया में Most Commonly Hallucination कौन सा है उसका जवाब भी Auditory कुश्चन आजाए कि मेनिया डिप्रेशन में Most Commonly Hallucination कौन सा है उसका जवाब भी Auditory साहिगे ट्री की 90% बीमारियों में सबसे ज़ादा होने वाला Hallucination Auditory Alcohol withdrawal syndrome या Delirium को छोड़ कर तो आईए बात करते हैं अगले Hallucination की जो की Visual है नाम से ही दिख रहा है कि इसमें तरह तरह की चीज़ें दिखाई देती हैं जैसे सीजोफरीनिया का एक्जामपल देता हूँ मरीज आप बोलता है Sister मुझे बचा लो वो मुझे मारने आ रहा है वो देखो यमराज आ रहा है जो मुझे ले जाएंगे तलवार है उनके हाथ में मतलब उसे चीज़ें दिखाई दे रही है hallucinations हो रहा है illusion नहीं है क्यों नहीं है illusion क्योंकि illusion में stimuli present होता है और hallucination में absent वापस आ जाओ visual hallucination में उसे तरह तरह की चीज़ें दिखाई दे सकती है अब मैं एक example दे रहा हूँ यहां हमने याद कर लिया कि most commonly सीजोफरेनिया में कौन से पहे जाता है auditory अब मैं एक example दे रहा हूँ visual का visual में most commonly delirium delirium वाले मरीजों में delirium वाले मरीजों में most commonly hallucination होते हैं कौन से होते हैं visual एक और example देता हूँ delirium के अलावा एक और example देता हूँ और यहीं पर मैं आपका topic आज का खतम कर रहूँ ठीक है visual hallucination का example है कि delirium वाले मरीजों में hallucinations visual वाले दिखाई देते हैं और दूसरा example मैंने बोला alcohol withdrawal तो इसको रटनी की जुरूत नहीं पड़ेगी competition exam में question आता है देखो कैसे डेलिरियम की बात करते है डेलिरियम डेलिरियम के लिए बड़ाई फेमस question आता है nursing competitive exam क्या आता है the disorder in which cloudy of consciousness बड़ाई फेमस टर्म है आप सबने सुना होगा cloudy of consciousness cloudy of consciousness दुबारा बता रहा हूँ cloud cloud यानि बादल दुंदलाहट और consciousness यानि चेतन आवस्था यानि चेतन आवस्था की दुंदलाहट यानि अर्द चेतन आवस्था या इंगलिश में बोलूँ तो semi consciousness तो डेलिरियम में एक बड़ा ही अच्छा फीचर हम सबको पता होता है exam में भी question आता है कि क्लावडी ओफ consciousness किस बीमारी में देखने को मिलती है तो उसको हम क्या बोलते है डेलिरियम अब एक बात आप खुद बताओ कि आपकी consciousness change हो रही है मतलब मैं बेहोस होने वाला हूँ बेहोस होने वाला हूँ तो मुझे आवाजें आने का ज़्यादा रिस्क है या दिखाई देने का ज़्यादा रिस्क है खुद सोचें अगर मेरी consciousness change हो रही है तो मेरा visual impairment क्टडवड हो रहा है तो मुझे किस तरह के hallucination का रिस्क जाता है visual hallucination का यानि एक बात आज समझ में आ गई कि delirium के अंदर most common type के hallucination होते हैं वो कौन से होते है visual ना की ना की और इट है दूसरे पर चलते है alcohol withdrawal पहले तो इसका मतलब समझ लो alcohol withdrawal alcohol तो आप सभी जानते ही है शराब जो developing country में एक सबसे सस्ता और easily available नशा माना जाता है आगे चलते हैं withdrawal का मतलब होता है जब हम किसी drug को छोड़ते है when we cessation or stopping any drug then many of reaction produce over the body that is called withdrawal reaction अब exam में question क्या आता है कि alcohol withdrawal reaction या alcohol withdrawal syndrome में most commonly कौन से तरह का hallucination दिखाई देता है बड़ाई confusing question है क्योंकि कुछ तो बोलते हैं auditory दिखाई देता है कुछ बोलते हैं visual मैं आपको बिल्कुल clear रकट बताऊंगा अगले दो मिनट के अंदर ध्यान से समझना alcohol withdrawal reaction पर एक question आता है पहले तो ये बताते हैं कि ये समझ में आया कि alcohol withdrawal reaction क्या होता है दुबारा एक बर समझा रहा हूँ alcohol छोड़ने की वज़े से चोबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर मालो मैंने 15-20 साल हो गए शराब पीते हुए college life से start की थी और अभी तक daily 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 पीते जा रहा हूँ अब डॉक्टर को दिखाया 15-20 साल में कुछ symptom आये कुछ symptom आये जैसे की hemorrhoids इस्टूल के साथ बलड़ाना एनीमिया हीमोलाइसिस पैंक्रियेटाइटिस लिवर सिरोसिस फैटी लिवर वगेरा वगेरा अब GERD गैस्ट्रोईस विजिल रिफलेक्स डिजीज इस तरह के symptom आने लगे मैं डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने बोला सर आपका तो फैटी लिवर हो गया है शराप पीना बंद करना पड़ेगा तो अब आज मैंने तो 15 साल से शराप पी थी आज अचानल छोड़नी पड़ेगी जैसे ही मेरे बलड में एलकोल का लेवर डाउन होगा 24 से 48 गंटे के अंदर कुछ रियक्शन मेरी बोड़ी पर आ जाएंगी उन्हें रियक्शन कोई क्या कहते हैं एलकोल विड्रॉल सिंड्रॉम या एलकोल विड्रॉल रियक्शन आगे चलते हैं तो मेरा कुश्चन यह है जो कंपटिशन एक्जाम में आता है कि मोस्ट कॉमन टाइप आफ मोस्ट कॉमन टाइप आफ एलकोल विड्रॉल रियक्शन है तो मैं अभी डारेक्ट बता रहा हूँ अगले वीडियो में आपको इसका आंसर दे दूँगा एलकोल विड्रॉल यानि शराब छोड़ने की वज़े से 24 से 48 गंटे में सबसे ज़्यादा कॉमनली जो सिम्टम दिखाई देता है उसका नाम क्या होता है डेलिरियम ट्रीमेंस हो सकता है आपने सुना हो या नहीं भी सुना हो मैं एक बार दोबारा बता रहा हो शराब छोड़ने की वज़े से 24 से 48 गंटे में सबसे ज़्यादा कॉमनली जो सिम्टम आता है वो उसका नाम क्या है डेलिरियम ट्रीमेंस डेलिरियम ट्रीमेंस तोड़ देते हैं इसको तोड़ दिया डेलिरियम मतलब ट्रीमेंस एक लेटिन वर्ड है मतलब ट्रीमर्स यानि शराब छोड़ाएंगे तो दो दिन के अंदर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा मतलब 34% मरीजों में 34% मरीजों में एलकॉल विड्रॉल के 34% मरीजों में ये सिम्टम दिखाई देता है समझ लेता है डेलिरियम मतलब क्लावडी ओफ कॉंसियसनेस और ट्रीमेंस मतलब हाथ पैरों का कप कपाना इसके अलावा इसमें एंजाइटी, फलशिंग, स्वेटिंग, टैकिकाडिया, हेपरटेंशन जैसे और भी लक्षन होते हैं डेलिरियम, ट्रीमेंट डेलिरियम का मतलब क्लावडी ओफ कॉंसियसनेस और ट्रीमेंस का मतलब ट्रीमर्स क्लावडी ओफ कॉंसियसनेस चेतन अवस्था कौन से हैलूजिनेशन होंगे तो यह रटने की जरूवती नहीं है कि auditory होगा कि नहीं होगा क्योंकि visual hallucination delirium में जैसा कि अभी हमने पढ़ा most commonly दिखाई देता है काफी लंबा वीडियो बन जाएगा इसलिए मैं मेरे इस topic को यहीं खतम कर रहा हूँ all factory, guest category और tactile की बात हम करेंगे detail में next video में या अगर आप offline classes लेना चाते हैं तो हमारा coaching institute है account staff nurse coaching उसको आप join कर सकते हैं और मैं नीचे tagline में आपको notice दे दूँगा, link दे दूँगा जिससे आप directly address या phone number भी ले सकते हैं, अगर आपको ये video पसंद आया हो तो share it, like it and subscribe and comment, अगर आप मेरे वीडियो को appreciate करेंगे तो मुझे और भी motivation मिलेगा कि मैं आगे nursing student, dentist या medical students को भी आगे और वीडियो बना कर दे सकता हूं, thank you very much